सर्वेभ्यो नमो नमः। मम नाम डॉक्टर लूनेश कुमार वर्मा। अहं रायपुर जिलान्तर्गते शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय छछानपरी मध्ये पदस्थोऽस्मि। अद्य वयं पठामः दशम्यां कक्षायाः हेमंत वर्णनम। प्यारे बच्चों, आप हेमंत नाम से जानते हैं, ये एक ऋतु का नाम है। मुख्य रूप से हम तीन ऋतुओं को तो जानते हैं, ग्रीष्म ऋतु, वर्षा ऋतु और शीत ऋतु। तो इसमें हेमंत ऋतु कहाँ से आ गया? तो वास्तव में इन तीन ऋतुओं में ही वो हेमंत ऋतु भी समाहित है। तो जब हेमंत ऋतु की चर्चा करते हैं और कभी हम यह भी देखते हैं कि वसंत ऋतु को ऋतुराज कहा जाता है, तो हेमंत ऋतु कहाँ से आ गया, वसंत ऋतु कहाँ से आ गया? इसी तरह से हम कहते हैं कि शरद पूर्णिमा मनाते हैं, शरद ऋतु में आता है, तो ये शरद कहाँ से आ गया? तो इस तरह से ये सब भी ऋतुएं ही हैं। जिन तीन ऋतुओं की चर्चा करते हैं वो मुख्य रूप से माने गए हैं, लेकिन यदि हम विस्तार में देखें तो छह ऋतुएं हैं। कौन-कौन सी छह ऋतुएं हैं, आइए देखते हैं। वे छह ऋतुएं हैं वसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत और शिशिर। ये छह ऋतुएं हैं और इन सभी छह ऋतुओं की भिन्न भिन्न प्रकृति है। क्या है भिन्न प्रकृति? जैसे हम यदि वसंत की बात करें तो वसंत ऋतु को ऋतुराज कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस समय का जो वातावरण होता है अत्यंत सुखद होता है। इस समय न तो अधिक ठंड पड़ती है न अधिक गर्मी पड़ती है। तो इसलिए यह जो समय है यह पतझड़ का भी समय होता है। नए वृक्षों में नए नए कोपलें आती हैं। यदि आम, आप आम के वृक्षों को देखें तो किस तरह से नए नए कोपल आ रहे हैं और उनमें साथ ही साथ मोर या आम का जो फूल होता है, मोर या बौर कहते हैं, उसका आगमन इस ऋतु में होता है। इसी तरह से बात करें ग्रीष्म ऋतु की, तो ग्रीष्म ऋतु की प्रकृति होती है गर्म। इस समय गर्म गर्म हवाएं चलती हैं, तेज हवाएं चलती हैं। लोग जो है गर्मी के कारण से व्याकुल हो जाते हैं। आ, विभिन्न घरों में पंखे, कूलर आदि जो है ये उपयोग में आना प्रारंभ हो जाता है। आ, इस समय तापमान अधिक होता है, इसलिए शरीर से अधिक पसीना आता है। आ, लोग जो है अधिक से अधिक शीतल जल का सेवन करना पसंद करते हैं।
फिर आते हैं वर्षा ऋतु। वर्षा ऋतु यह जो होता है यह मानसून का समय होता है। भारत में मानसूनी वर्षा होती है, वो इसी वर्षा ऋतु में होता है। और इसी समय लोग खेती किसानी के कार्यों में जी जान से जुट जाते हैं। लोग किस तरह से खेतों में काम करते हैं, किस तरह से खेतों की जुताई करते हैं, बुआई करते हैं, फिर उसकी निंदाई करते हैं, रोपा लगाने का भी कार्य यहाँ होता है। तो इस तरह के विभिन्न कार्य जो है इस वर्षा ऋतु में संपन्न होता है। बात करते हैं शरद ऋतु की। वर्षा विगत शरद ऋतु आई, ऐसा तुलसीदास जी ने कहा है। अर्थात वर्षा ऋतु जैसे व्यतीत होता है वैसे ही शरद ऋतु का आगमन होता है। इस समय वातावरण जो है हल्की वर्षा और शुष्क वातावरण यह रहता है। इस समय शीत बरसना प्रारंभ हो जाता है, आसमान से शीत जो है बरसता है। धरती में हम देखें तो ओस की बूंदें जो है वो हमको इस समय देखने को मिलती हैं। इस समय ओस की बूंदें गिरना प्रारंभ हो जाती हैं। रात में ओस गिरती हैं, सुबह सुबह हम जाकर देखते हैं तो जो घास होते हैं, तिनके होते हैं, इनके सिरों पर देखते हैं तो छोटे छोटे गोल गोल मोती जैसे बूंद दिखाई देते हैं। ये ही है शीत। शरद ऋतु के पश्चात आता है हेमंत ऋतु। हेमंत ऋतु इसको पूर्व शीतकाल कहा जाता है, क्योंकि शीतकाल को दो भागों में बांटा गया है, हेमंत ऋतु और शिशिर ऋतु। ये दोनों जो हैं शीत ऋतु के भाग हैं। तो इसमें से प्रथम भाग हेमंत ऋतु का, यह पूर्व शीतकाल कहलाता है। और इसको यदि हम हिंदी महीनों की दृष्टि से देखें तो हिंदी महीनों में मार्गशीर्ष और पौष, यह जो महीना है यह हेमंत ऋतु का समय है। अब ये मार्गशीर्ष और पौष क्या है, तो इसके लिए हमको हिंदी महीनों को जानना होगा। तो हिंदी महीनों की यदि हम चर्चा करते हैं तो हिंदी, जिस तरह से हम अंग्रेजी के महीने जो हैं, जिसको हम जनवरी फरवरी आदि कहते हैं, ये सभी अंग्रेजी महीनों के नाम हैं। इसी तरह से हिंदी महीनों के भी नाम हैं। अंग्रेजी महीनों की संख्या 12 है तो वैसे ही हिंदी महीनों की संख्या भी 12 है। कौन-कौन से हैं, आइए देखते हैं। हिंदी महीने के नाम हैं चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष, पौष, माघ और फाल्गुन। तो ये हिंदी के बारह महीने हैं। तो इन बारह महीनों में से प्रत्येक ऋतु के लिए दो दो महीना निर्धारित है। तो इन्हीं दो महीनों में से हेमंत ऋतु के लिए जो निर्धारित है मार्गशीर्ष और पौष। इस समय वातावरण बहुत सुहावना होता है, लुभावना होता है, हल्का गुलाबी ठंड का अनुभव इस समय प्रारंभ हो जाता है और यह समय जो है शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस समय शरीर स्वस्थ रहता है, शरीर स्वास्थ्य बनाना है तो उसके लिए यह हेमंत ऋतु का समय है। आयुर्वेद में इस समय को सेहत बनाने की ऋतु कहा गया है। इस समय पाचन शक्ति में वृद्धि हो जाती है, अर्थात कुछ भी यदि खाते हैं, भारी भी खाते हैं तो भी सरलता से पच जाता है। शरीर में दोष शांत हो जाते हैं, अग्नि उच्च होती है और यह स्वास्थ्यप्रद होता है। इस समय गर्म कपड़े पहनना और आग का सेवन करना, देखिए किस तरह से लोग जो है गर्म कपड़े पहनते हुए दिखाई देते हैं और इसी तरह से लोग जो है आग का सेवन कर रहे हैं, आग ताप रहे हैं, जिसको हम भुर्री कहते हैं। उस आग का, आग के सामने बैठना यह लोगों के लिए अच्छा अनुभव होता है। हेमंत ऋतु की एक और विशेषता है, इस समय पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी है वह अधिक हो जाती है और इस कारण से तापमान कम हो जाता है। और यह वही समय है जिस समय दीपावली जैसे त्योहार का आगमन होता है। यदि हम खेतों की ओर दृष्टिपात करें तो देखेंगे खेतों में पूरी हरियाली छा जाती है। साथ ही साथ अगर कहीं धान की फसल की बात करें, छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा भी कहा जाता है, तो यहाँ धान की बहुत अधिक पैदावार होती है। उन धान के फसलों को यदि हम देखें तो यहाँ धान के पौधे अच्छे भली प्रकार से तैयार हो जाते हैं, उनमें फूल आना प्रारंभ हो जाता है। फल और फूल दोनों का आगमन जो है इस समय प्रारंभ हो जाता है। तो यह बहुत सुखद समय होता है। आ, साथ ही साथ यदि हम बाड़ियों की ओर देखें, सब्जी की बाड़ियाँ जो होती हैं, इस समय बाजार में तरह तरह की अच्छी अच्छी सब्जियां आना प्रारंभ हो जाता है। तो निश्चित रूप से अच्छी सब्जियां हैं, उनको हम खाएंगे, उनका हम सेवन करेंगे तो स्वास्थ्य वर्धक वर्धन तो होगा ही। तो इस तरह से ये जो हेमंत वर्णनम है, यह पाठ है। संस्कृत साहित्य में प्रायः कविगण विभिन्न ऋतुओं का वर्णन करते हैं, किंतु हेमंत वर्णन उन्हें अधिक नहीं रुचता है। इसलिए हेमंत ऋतु का वर्णन कवियों ने प्रायः कम ही किया है। किंतु आदि कवि आदि कवि किसे कहा जाता है? आदि कवि कहा जाता है वाल्मीकि जी को, महर्षि वाल्मीकि जी। तो महर्षि वाल्मीकि इसके अपवाद हैं। उन्होंने सरस मधुर शैली में इस ऋतु का, हेमंत ऋतु का सरस व मोहक वर्णन किया है। अब यदि हम वाल्मीकि जी की बात कर रहे हैं तो वाल्मीकि जी के द्वारा रचित जो महाकाव्य है उसका नाम है रामायण। रामायण जो महाकाव्य है ये सात खंडों में विभक्त हैं, जिनको कांड कहा गया है। कौन कौन से हैं? उनमें है बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, सुंदर कांड, किष्किंधा कांड, लंका कांड और उत्तरकांड। ये सात कांड रामायण में हैं जो वाल्मीकि जी ने रचा है। प्रस्तुत पद्यांश या पाठ वाल्मीकि रामायण के अरण्य कांड से उद्धृत है। अर्थात यह जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं, यह पाठ वाल्मीकि रामायण के अरण्य कांड से लिया गया है। आइए सबसे पहले इस पाठ को हम सुनते हैं। द्वादशः पाठः हेमंत वर्णनम। संस्कृत साहित्य में प्रायः कविगण ऋतुओं का वर्णन करते हैं, किंतु हेमंत वर्णन उन्हें अधिक नहीं रुचता। आदि कवि इसके अपवाद हैं। उन्होंने सरल मधुर शैली में इस ऋतु का मोहक वर्णन किया है। प्रस्तुत पद्यांश वाल्मीकि रामायणम के अरण्य कांड से उद्धृत है। अयं स कालः संप्राप्तः प्रियो यस्ते प्रियं वद। अलंकृत इवा भाति येन संवत्सरः शुभः। नीहार परुषो लोकः पृथिवी सस्यशालिनी जलान्यनूपभोग्यानि सुभगो हव्यवाहनः। सेवमाने दृढं सूर्ये दिशमन्तकसेविताम्। विहीनतिलकेव स्त्री नोत्तरादिक् प्रकाशते। प्रकृत्या हिमकोशाढ्यो दूरसूर्यश्च साम्प्रतम्। यथार्थनामासु व्यक्तं हिमवान् हिमवान् गिरिः।
अत्यंत सुख संचारा मध्याह्ने स्पृशतः सुखाः। दिवसाः सुभागादित्याः छाया सलिलदुर्भगाः मृदुसूर्याः सनीहाराः पटुशीताः समारुताः। शून्यारण्या हिमध्वस्ता दिवसा भान्ति साम्प्रतम्। रविसङ्क्रान्तसौभाग्यस्तुषारारुणशीतलः। निःश्वासान्ध इवादर्श चन्द्रमा न प्रकाशते। ज्योत्स्ना तुषारमलिना पौर्णमास्यां न राजते। शीतेव चातपश्यामा लक्ष्यते न तु शोभते। प्रकृत्या शीतलस्पर्शो हिमविद्धश्च साम्प्रतम्। प्रवाति पश्चिमो वायुः काले द्विगुणशीतलः। खर्जूरपुष्पाकृतिभिः शिरोभिः पूर्णतण्डुलैः। शोभन्ते किञ्च दानम्राः शालयः कनकप्रभाः। अवस्याय तमोनद्धा नीहारतमसावृताः। प्रसुप्ता इव लक्ष्यन्ते विपुष्पा वनराजयः।
प्यारे बच्चों, अभी हमने इस पाठ को ध्यान से सुना। अब आइए इस पाठ को हम पढ़ते हैं, इसकी व्याख्या समझते हैं। प्रथम श्लोक है, अयं स कालः संप्राप्तः प्रियो यस्ते प्रियं वद। अलंकृत इवा भाति येन संवत्सरः शुभः। यह प्रथम श्लोक है। यहां हम देखते हैं प्रथम शब्द ही है अयम। अयम शब्द कैसे बनता है? अयम का मूल शब्द है इदम। इदम शब्द के तीनों लिंगों में रूप बनते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में। यहाँ यह जो रूप बना हुआ है अयम, यह पुल्लिंग का रूप है।
सकालः, सकालः कहते हैं तो यहाँ पर क्या है? यहाँ संधि है। सकालः का संधि विच्छेद करेंगे तो इसका रूप होगा सह धन कालः इति सकालः। यहाँ विसर्ग संधि है, विसर्ग लोप संधि। यहाँ ये विसर्ग का लोप कब होता है? विसर्ग का लोप तब होता है जब सह और एसः के परे अ को छोड़कर भिन्न स्वर या व्यंजन होने पर सह और एसः के विसर्ग का लोप हो जाता है। तो यहां हम देखते हैं सह धन कालः, तो सह के बाद कालः अर्थात क आया है, यह अ से भिन्न है, इसलिए सह के विसर्ग का लोप हो गया। तो इस तरह से यहाँ विसर्ग लोप संधि, संधि का नाम कहेंगे विसर्ग संधि। विसर्ग लोप जो है उसका उपभेद है, वो नियम बताने के लिए लोप शब्द को वहां लगाया गया है। तो वस्तुतः यहाँ विसर्ग संधि ही है। संप्राप्तः, इसमें सम उपसर्ग है, प्र भी उपसर्ग है, आप धातु है, त प्रत्यय है और पुल्लिंग का यह रूप है। तो इस तरह से सम प्र धन आप धन अक्त पुल्लिंग एक वचन का रूप, इस तरह से बनता है संप्राप्तः। प्रियो यस्ते, यहां भी संधि है, प्रिय धन यह धन ते, तो प्रिय धन यह, यहां विसर्ग संधि, यह धन ते, यहां भी विसर्ग संधि। प्रियम वद अर्थात प्रिय बोलने वाले। अलंकृत, अलंकृत यह शब्द कैसे बनता है? अलम धन क्री धनक्त इति अलंकृत। इवाभाति, इव धन आभाति इति इवाभाति। येन, येन यह शब्द कैसे बना है? यत मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है जिससे। संवत्सरः, संवत्सरः का तात्पर्य होता है वर्ष। शुभः, शुभः का तात्पर्य होता है शुभ। तो ये हो गए व्याकरणिक तत्व। अब देखते हैं विभिन्न जो शब्द हैं इनके शब्दार्थ। जैसे संप्राप्तः, अयम का मतलब यह, सह का मतलब वह, कालः का मतलब समय, संप्राप्तः आ गया है, प्रियः मतलब प्रिय, यह जो, ते तुमको, प्रियम वद हे प्रियम वद।
अलंकृत, अलंकार किया हुआ या सजा हुआ, इव यह समान, आभाति सुशोभित होता है। येन जिससे संवत्सरः वर्ष शुभ शुभ। तो ये श्लोक के शब्दार्थ हो गए। आइए अब इसका अन्वय देखते हैं। प्रियंवद यस्ते प्रियः सोयम कालः संप्राप्तः येन शुभः संवत्सरः अलंकृत इवा भाति। वस्तुतः यह जो श्लोक है इसमें राम और लक्ष्मण के मध्य संवाद है। तो राम जो है लक्ष्मण से संवाद करते हैं। प्रसंग जो है अरण्य कांड का है। तो राम लक्ष्मण से कहते हैं, क्या कहते हैं? अयम स कालः संप्राप्तः प्रियो यस्ते प्रियंवद अलंकृत इवा भाति येन संवत्सरः शुभः। प्रियंवद कहा गया है लक्ष्मण को। हे प्रिय बोलने वाले लक्ष्मण या हे मधुर भाषी लक्ष्मण, जो तुम्हें प्रिय लगता है, जो तुम्हें प्रिय लगता है, अब वह समय आ गया है जिसके कारण शुभ संवत्सर सजे हुए की भांति, अलंकृत की भांति सुशोभित हो रहा है। अर्थात यह वह समय है, हेमंत ऋतु का समय है और हेमंत ऋतु स्वास्थ्यवर्धक कहा गया है। तो यह वह समय आ गया है जो तुम्हें प्रिय है। न केवल तुम्हें अर्थात लक्ष्मण को, वरन हम सबको भी यह जो ऋतु है वह बहुत अधिक प्रिय होता है, क्योंकि इस समय अग्नि जो है उच्च हो जाती है, जो भी हम खाते हैं वो सब पच जाता है। यदि हम सब्जी की बात कर, सब्जियों की बात करें तो अच्छी अच्छी और ताज़ी सब्जियां इस समय प्राप्त होती हैं जो स्वास्थ्यकर होती हैं। तो इसलिए न केवल लक्ष्मण को अपितु हम सबको भी यह समय जो है बहुत प्रिय होता है। पूरा वर्ष इससे सुशोभित होता है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, निहार परुषो लोकः पृथिवी सस्यशालिनी जलान्युपभोग्यानि सुभगो हव्यवाहनः।
इस श्लोक में निहार, निहार का तात्पर्य होता है वर्ष या शीत। परुष, परुष का तात्पर्य होता है कठोर या अकड़ा हुआ। ध्यान दीजिएगा, यहाँ परुष शब्द लिखा है, पुरुष अलग होता है और परुष अलग होता है। दोनों शब्दों में अंतर है, दोनों शब्दों के अर्थ में अंतर है। परुष का मतलब होता है कठोर या अकड़ा हुआ। लोकः, लोक शब्द प्रथम विभक्ति एक वचन का यह रूप है। पृथ्वी, पृथ्वी का तात्पर्य होता है भू, भूमि, धरा, धरती। सस्यशालिनी, यह एक सामासिक पद है। समास विग्रह करें तो इसका रूप बनता है सस्येन सालते इति सस्यशालिनी। सस्य का मतलब होता है फसल या धान्य, शालिनी का मतलब होता है हरी भरी। सस्य शालिनी मतलब हरी भरी या धान्य से परिपूर्ण। जलान्योपभोग्यानि, यह संधियुक्त पद है। संधि अलग करें तो रूप होगा जलानि धन अन धन उपभोग्यानि। जलानि मतलब जल, अन मतलब नहीं, और उपभोग्यानि उपभोग के योग्य। तो जलानि मतलब जल हुआ, अनुपभोग्यानि मतलब उपयोग के अयोग्य, अर्थात जो उपयोग करने के योग्य ना हो ऐसा। सुभगो, सुभगो हव्य वाहनः, यह संधि है, संधि अलग करते हैं तो रूप होगा सुभगः धन हव्य वाहनः। यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो सुभगः का तात्पर्य होता है अच्छा या सुंदर। हव्यवाहनः, हव्यवाहन का तात्पर्य होता है अग्नि। हव्यवाहनः यह सामासिक पद है। समास पृथक करें तो रूप बनेगा हव्यम वहति इति हव्यवाहनः। तो इस तरह से यह श्लोक है। आइए इसका अर्थ देखते हैं। निहार, निहार का तात्पर्य शीस, शीत से निहार परुषो लोकः, शीत से संसार अकड़ सा गया है। जब ठंड बहुत अधिक पड़ती है तब यहाँ वहाँ आना जाना कम हो जाता है, हाथ पैर सिकुड़ कर बैठना होता है, गर्म कपड़े हम लाद लिए रहते हैं और आग के पास यथासंभव यदि आग हमको मिलता है तो आग का जो ताप होता है ये हम लेने का प्रयास करते हैं। तो देखिए किस तरह से लोग इस शीत ऋतु में गर्म कपड़े धारण किए हुए हैं, किस तरह से आग का ताप ले रहे हैं। तो ये क्यों हुआ है? क्योंकि शीत के प्रभाव के कारण से लोगों का आना जाना कम हो गया है, इसलिए ठंड से बचने का प्रयास करते हैं, इसलिए गर्म कपड़े धारण करते हैं, इसीलिए आग के ताप का सेवन करते हैं। तो निहार परुषो लोकः, शीत से संसार अकड़ सा गया है। पृथ्वी सस्यशालिनी, और पृथ्वी जो है धान्य से परिपूर्ण हो गई है, अर्थात धान्य से हरी भरी हो गई है। आप यदि खेतों की ओर देखें तो देखिए किस तरह से खेत जो है पूरा हरा हरा दिखाई दे रहा है। फसल अब तैयार है, अब फसल से पुष्प आने, फल और पुष्प आने का यह समय है। तो कैसे लहलहाते हुए खेत हैं, तो इस तरह की यह स्थिति होती है। तो इसी ओर इंगित करते हुए राम जो है अपने प्रिय लक्ष्मण से कहते हैं, निहार परुषो लोकः पृथ्वी सस्यशालिनी जलानि अनुपभोग्यानि, और जल जो है अनुपभोग्यानि, अब जल का सेवन करना अर्थात जल का उपयोग करना लोग कम करते हैं। क्यों? क्योंकि जल जो है इस समय बहुत शीतल हो जाता है, ठंडा हो जाता है और वातावरण में वैसे ही शीत का प्रभाव है, और ऐसे में लोग जो है शीत से बचना चाहते हैं, और शीत से जब बचना चाहते हैं तो जल का उपयोग करेंगे क्या? नहीं ना। तो इसीलिए लोग जो है जल का कम से कम उपयोग करना पसंद करते हैं। इसीलिए कहा गया है जलान्योपभोग्यानि, जल जो है उपयोग के योग्य अब नहीं रहा है। सुभगो हव्य वाहनः, सुभगो मतलब अच्छा या सुंदर लगता है। क्या? हव्य वाहन, हव्य वाहन मतलब अग्नि और आग जो है, देखिए जल से लोग दूर भागते हैं और आग के पास जाते हैं, आग के ताप का सेवन करते हैं। तो सुभगो हव्य वाहनः, और आग का ताप जो है यह अच्छा लगने लगा है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, सेवमाने दृढ़ सूर्ये दिशमंतक सेविताम विहीन तिलकेव स्त्री नोत्तरादिक प्रकाशते। सेव माने सेव धन सानज प्रत्यय, सेव धातु है और सानज प्रत्यय है। आ, प्रत्ययों की बात करते हैं, कृदंत प्रत्ययों की बात करते हैं, तो ये सानज प्रत्यय जो है यह वर्तमान कालिक प्रत्यय है। सत्रि और सानज ये दो प्रत्यय हैं और दोनों प्रत्यय का प्रयोग जो है वर्तमान काल के अर्थ में किया जाता है। हाँ, इसका अर्थ हुए अर्थ में होता है।
सत्र प्रत्यय का प्रयोग परस्मैपदी धातुओं के साथ किया जाता है और सानच प्रत्यय का प्रयोग आत्मनेपदी धातुओं के साथ किया जाता है। तो सेव यह आत्मनेपद की धातु है, इसलिए इसके साथ सानच प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। सेव माने सेव धातु है और सानच प्रत्यय का यहाँ प्रयोग हुआ है। सत्री और सानच ये दो प्रत्यय वर्तमान कालिक प्रत्यय कहे जाते हैं। इसका अर्थ हुए अर्थ में प्रयोग होता है। सत्री प्रत्यय का प्रयोग परस्मैपदी धातुओं के साथ होता है और सानच प्रत्यय का प्रयोग आत्मनेपदी धातुओं के साथ होता है। सेव चूंकि आत्मनेपदी धातु है, इसलिए सानच प्रत्यय का प्रयोग इसके साथ हुआ है। आ, श्लोक में यह शब्द आया है दिसमंतक। दिसमंतक सेविताम। दिसमंतक अर्थात दक्षिण दिशा या दक्षिणायन। विहीन तिलकेव अर्थात विहीन तिलक की भांति प्रकाशते, प्रकाशित होता है या सुशोभित हो रही है। प्रकाशते यह जो शब्द है प्र उपसर्ग है, कास धातु है और लट लकार प्रथम पुरुष का यह रूप है। यह भी कास जो है यह भी आत्मनेपद का, आत्मनेपद की धातु है, तो इसलिए यहाँ पर लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप बनता है कासते। इसमें प्र उपसर्ग लगा है तो क्या हो गया? प्रकाशते, अर्थात प्रकाशित होता है। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं सूर्य पूर्व दिशा से उदित होता है, लेकिन क्या यह सदैव पूर्व दिशा की ओर ही रहता है? पूर्व, पूर्व दिशा में भी हम देखें तो कभी सूर्य जो है उत्तरायण होता है और कभी दक्षिणायन होता है। उत्तरायण मतलब जो उत्तर दिशा की ओर से उगता हुआ, अर्थात पूर्व दिशा और उत्तर दिशा के मध्य जब सूर्य की स्थिति होती है इसको उत्तरायण होना कहते हैं। इसी तरह से पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा के मध्य से जब सूर्य उदित होता है यह समय दक्षिणायन होना कहलाता है। तो इस समय सूर्य जो है दक्षिणायन हो गया है। क्यों? शीत का प्रभाव है। पृथ्वी और सूर्य की दूरी बहुत अधिक हो गई है, इसलिए पृथ्वी पर धूप की किरणें कम पड़ती हैं, तीव्र नहीं पड़ती हैं, इसलिए धरती पर शीत का प्रभाव अधिक है।
सूर्य के दक्षिण दिशा की सेवा करने, अर्थात दिश, सूर्य दिशमंतक सेविताम, सूर्य के दक्षिण दिशा की सेवन करने के कारण, या कहें कि दक्षिणायन होने के कारण, विहीन तिलकेव, तिलक के बिना या तिलक रहित स्त्री नोत्तरादिक प्रकाशते, जिस तरह से तिलक नहीं की हुई स्त्री सुशोभित नहीं होती है, शोभा नहीं पाती है, उसी प्रकार से अब चूंकि सूर्य जो है दक्षिणायन हो गया है, इसलिए उत्तर दिशा यह नोत्तरादिक प्रकाशते, उत्तर दिशा प्रकाशित नहीं हो रहा है या सुशोभित नहीं हो रहा है। नोत्तरा यह शब्द जो आया है न धन उत्तरा, यहां पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ है, तो उत्तर दिशा प्रकाशित नहीं होती है। तो अर्थ एक बार पुनः देखते हैं। सूर्य के दक्षिण दिशा की सेवा करने अर्थात दक्षिणायन होने के कारण उत्तर दिशा तिलक विहीन स्त्री की भांति सुशोभित नहीं हो रही है। अगला श्लोक है, प्रकृत्या हिमकोशाढ्यो दूर सूर्यश्च सांप्रतम यथार्थ नामा सुव्यक्तम हिमवान हिमवान गिरिः। यहाँ प्रकृत्या यह शब्द आया है, प्रकृति मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है प्रकृति से या स्वभावतः। हिमकोशाढ्य यह एक सामासिक पद है, समास पृथक करें तो रूप होगा हिमस्य कोशः इति हिमकोशः, तेन आढ्यः इति हिमकोशाढ्यो। दूर सूर्यश्च यह संधि युक्त पद है, संधि पृथक करें, दूर सूर्य धन च, यहाँ विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। इसका तात्पर्य होता है सूर्य दूर है। सांप्रतम, सांप्रतम यह एक अव्यय पद है और अव्यय क्या है आप सभी जानते हैं, यस्य व्ययम न भवति तद अव्ययम, अर्थात अव्यय वे पद होते हैं जिनका किसी भी लिंग में, किसी भी वचन में या किसी भी पुरुष में प्रयोग किए जाने पर उसका रूप नहीं बदलता है, वे पद अव्यय पद होते हैं। तो सांप्रतम यह एक अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है अब या इस समय।
हिमवान, हिमवान का देखिए, हिमवान शब्द दो बार यहाँ प्रयुक्त हुआ है और दोनों बार इनका अर्थ भिन्न भिन्न है। एक अर्थ है हिमवान अर्थात हिम या बर्फ से युक्त, और हिमवान गिरि ये एक साथ समासिक पद है। तो हिमवान गिरि अर्थात हिमालय अर्थात हिम का बना हुआ पर्वत, हिमवान गिरि। यथार्थ नामा अर्थात जैसा नाम है उस नाम को यथार्थ रूप देना। सुव्यक्तम अच्छी तरह से व्यक्त करता हुआ। तो ये इस श्लोक के जो पद हैं उनके अर्थ या जो इसके व्याकरणिक तत्व है इसकी चर्चा हमने अभी की। आइए श्लोक का अर्थ देखते हैं। इस समय सूर्य दक्षिणायन होने के कारण हिमालय से दूर है। आप सभी जानते हैं, भारतवर्ष की बात करते हैं, हिमालय जो है ये भारत का मुकुट कहा जाता है और यह उत्तर दिशा में है। और सूर्य कहाँ है? सूर्य जो है दक्षिणायन है, अर्थात उत्तर दिशा की ओर उसका प्रभाव कम है, और कम है इसलिए वहाँ शीत या ठंड बहुत अधिक पड़ रही है। और ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से जो शीत है वो बर्फ में बदल जाता है, और वहाँ जहाँ जिस तरह से शीत बरसता है उसी तरह से वहाँ बर्फ की वर्षा होती है। जल की वर्षा और बर्फ की वर्षा में अंतर है। जल की वर्षा होती है तो वर्षा होने के पश्चात देखिए किस तरह से गलियों से या सड़कों से या नदी नाले से होता हुआ बह जाता है। लेकिन जब बर्फबारी होती है, बर्फ गिरता है तो वो बहता नहीं है, जहाँ गिरता है वहीं वह जमते चला जाता है। तो इस समय सूर्य दक्षिणायन होने के कारण हिमालय से दूर है और स्वभाव से हिम या बर्फ से ढका हुआ हिमालय हिम से युक्त हुआ अच्छी तरह से अपने हिमालय नाम को चरितार्थ कर रहा है। हिमालय नाम से ही पता चलता है इसमें हिम का आलय, हिमस्य आलय इति हिमालयः, षष्ठी तत्पुरुष समास है यहाँ, अर्थात बर्फ का घर या बर्फ का पर्वत, अर्थात जहाँ बर्फ ही बर्फ हो वह कहलाता है हिमालय, और यह भारत के उत्तर दिशा में है। तो इस समय हिमवान अर्थात हिम से युक्त होता हुआ, हिम से युक्त होता हुआ हिमालय अपने हिमालय यथार्थ नाम को सिद्ध कर रहा है, या कहें कि अपने नाम को चरितार्थ कर रहा है। तो इस समय सूर्य दक्षिणायन होने के कारण हिमालय से दूर है और स्वभाव से हिम से ढका हुआ हिमालय हिम से युक्त हुआ अच्छी तरह से अपने हिमालय नाम को चरितार्थ कर रहा है। यह श्लोक का अर्थ हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, अत्यंत सुख संचारा मध्याह्ने स्पृशतः सुखाः दिवसाः सुभगादित्य छाया सलील दुर्भगाः। अत्यंत सुख संचारा, अत्यंत सुख संचार मतलब बहुत अधिक सुख का संचरण करने वाला, अर्थात सुख का अनुभव करने वाला, अनुभव कराने वाला। मध्याह्ने दोपहर में, स्पृशतः स्पर्श से, सुखाह सुख देने वाला, दिवसाह दिवस दिन, सुभग आदित्यात। देखिए यहां यह जो शब्द आया है सुभगादित्यात छाया सलील दूर्भगाह, यह एक संधि युक्त पद है। संधि को अलग करें तो सुभग धन आदित्यात धन छाया सलील दूर्भगाह, सुभग सुभग धन आदित्यात, यहां पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। आदित्यात धन छाया सलील दुर्भगाह, यहां व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। आदित्यात, आदित्य कहते हैं सूर्य को, और आदित्य शब्द का पंचमी विभक्ति एक वचन का यह रूप है आदित्यात। इसका तात्पर्य होता है सूर्य से। सुखाह सुखदाई, सुभगाह सुंदर आनंददायी, सलील, सलील का तात्पर्य होता है जल नीर, दुर्भगाह, दुर्भगाह का तात्पर्य होता है बुरे, दुहधन भगाह इति दुर्भगाह, यहां विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। मध्याह्ने अत्यंत सुख संचारा मध्याह्ने स्पृशतः सुखाः। अब मध्याह्न अर्थात दोपहर में सूर्य की किरणों का स्पर्श एवं संचरण करना अत्यंत सुखद लगता है।
देखते हैं लोग दिन में धूप की आंच लेना या धूप का ताप लेना यह पसंद करते हैं। अनेक स्थानों पर जहां विद्यालय लगती है वहां भी कुछ शिक्षक बच्चों को धूप में बिठाकर पढ़ाते हैं, अध्ययन कराते हैं। तो इस तरह से जब धूप में बैठकर अध्ययन करना होता है या कराना होता है, तब यह स्थिति बच्चों के लिए भी सुखद होता है, शिक्षकों के लिए भी सुखद होता है। और धूप का आनंद हमें इस शीत ऋतु में लेना चाहिए। आ, जैसे विज्ञान की भाषा में कहें तो सूर्य की जो धूप होती है इससे हमें विटामिन डी प्राप्त होता है। तो चूंकि शीत ऋतु में तो शीत होता ही है, ठंड होता ही है, तो ठंड से को दूर भगाने का भी एक उपाय यह सूर्य का ताप करता है। तो इसलिए इस तरह से हमें सूर्य के ताप का सेवन करना चाहिए। तो अब दोपहर, मध्याह्न में या दोपहर में सूर्य की किरणों का स्पर्श या संचरण करना अत्यंत सुख लग, सुखदायी लगता है। सूर्य के कारण दिवसाह सुभगादित्यात, दिवस जो है वो सूर्य के कारण सुंदर तथा छाया सलिल दुर्भगाह, सुभगा मतलब अच्छा लगता है। आदित्य जो है दिन में सूर्य के कारण दिन अच्छा लगता है। छाया सलिल दुर्भगाह, और छाया और जल ये दोनों अच्छा नहीं लगता है। अर्थात शीत काल में कोई भी व्यक्ति दिन में सूर्य की किरणों का सेवन करना चाहता है, लेकिन व्यक्ति छाया का या जल का सेवन करना उचित नहीं समझता है, उसको अच्छा नहीं लगता है। तो अत्यंत सुख संचारा मध्याह्ने सुख स्पृष्टः सुखाः दिवसाः सुभगादित्या छाया सलील दुर्भगाः। अर्थात अब मध्याह्न में सूर्य की किरणों का स्पर्श एवं संचरण करना अत्यंत सुखद लगता है और सूर्य के कारण दिन सुंदर लगता है तथा छाया और जल आदि का सेवन करना अच्छा नहीं लगता है।
ये श्लोक का अर्थ हुआ। आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, मृदु सूर्याः सनीहाराः पटु सीताः समारुताः शून्यारण्या हिमध्वस्ता दिवसा भांति सांप्रतम। मृदु सूर्याः, देखिए कई बार प्रश्न पूछा जाता है विशेषण विशेष्य से संबंधित। मृदु सूर्याः यह एक पद है, इस पद से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। मृदु सूर्याः अस्मिन् पदे विशेषण विशेष्य पदम चिनुत। तब आपको यह देखना होगा कि विशेषण कौन सा पद है और विशेष्य कौन सा पद है। तो सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि विशेषण किसे कहते हैं और विशेष्य किसको कहते हैं। विशेषण उस पद को कहा जाता है जिस शब्द से किसी की विशेषता बताई जाए, वह पद या वह शब्द विशेषण होता है। और जिसकी विशेषता बताई जाती है वह विशेष्य कहलाता है। तो विशेषण और विशेष्य, जिस शब्द से किसी की विशेषता बताई जाए वह विशेषण, और जिसकी विशेषता बताई जाए वह विशेषण। तो मृदु सूर्याः, यहां विशेषता किसकी बताई जा रही है? सूर्य की कि मृदु की? सूर्य की विशेषता बताई जा रही है, इसलिए सूर्य क्या हुआ? विशेषण हुआ। और मृदु क्या है? मृदु जो है शब्द है यह विशेषण है, यह विशेषता बताने वाला है। किसकी? सूर्य की विशेषता बता रहा है, इसलिए मृदु यहाँ विशेषण है और सूर्य विशेष्य है। तो मृदु सूर्याः, सूर्य की जो किरणें हैं वो कोमल हो गई हैं, मृदु हो गई हैं। सनिहाराः, सनिहाराः यह एक सामासिक पद है, समास पृथक करें इसका रूप होगा निहारेण सहिता इति सनिहाराः। निहार कहते हैं ओस को। पटु सीताः, पटु सीता, पटु मतलब होता है बहुत अधिक, और सीताः मतलब शीत, अर्थात पटु सीता शीतलता में आधिक्य या अधिक से अधिक शीतलता। शून्यारण्याः, शून्य धन अरण्य, शून्य धन अरण्याः। तो शून्य धन अरण्य यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि है और इसका तात्पर्य होता है वीरान वन, अर्थात वन तो है, वहाँ विभिन्न प्राणियों का जो हलचल होना चाहिए वो शीत के कारण से वो हलचल नहीं दिखाई दे रही है, इसलिए इसको शून्यारण्य कहा गया है। हिमध्वस्ता, ध्वस्त मतलब पतन होना और हिम अर्थात हिमपात से, अर्थात बर्फ की अधिकता से, बर्फ गिरने की अधिकता से, इसको कहा गया हिमध्वस्ता। दिवसा मतलब दिवस, भांति मतलब प्रतीत होता है, सांप्रतम मतलब इस समय। आइए अर्थ देखते हैं। तो सांप्रतम इस समय, दिवसा दिन में, सूर्य कोमल किरणों से युक्त होने, सनिहाराह मृदु सूर्याह, सूर्य जो है कोमल किरणों से युक्त होने और ओस के साथ शीतलता में अधिकता तथा हिमपातेन, हिमपात से आहत पीड़ित वन वीरान सा दिखाई या दिखाई दे रहा है या प्रतीत हो रहा है। तो इस समय हेमंत काल के वर्णन करते हुए वाल्मीकि जी कहते हैं, तो इस समय दिन में सूर्य कोमल किरणों से युक्त हैं। क्यों? क्योंकि सूर्य और पृथ्वी की दूरी बढ़ गई है और सूर्य और पृथ्वी की दूरी बढ़ गई है, इसलिए जो सूर्य की किरणें हैं वो अधिक ताप से युक्त नहीं है, तो सूर्य की किरणें कोमल हो गई हैं। तो कोमल किरणों से युक्त ओस के साथ, और देखिए ओस जब युक्त वातावरण होता है तो हमें चीज़ें स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं, दूर तक हम नहीं देख पाते हैं, धुंधला धुंधला दिखाई देता है। तो शीतलता में अधिक, और यहाँ इस समय शीतलता बढ़ जाती है, लोग गर्म कपड़े पहनने लगते हैं, आग का सेवन करते हैं। और हिमपातेन, और जब ऐसे में यदि बर्फबारी कहीं पर होती है, बर्फ गिरता है, तब वह वन, जिस वन में यदि बर्फ गिर रहा है, ऐसा वन जो है वो वीरान सा प्रतीत होता है। अगला श्लोक है, रवि संक्रांत सौभाग्य तुषारारुण शीतलः निःश्वासान्ध चंद्रमा न प्रकाशते। रवि संक्रांत, रवेः संक्रांत इति रवि संक्रांत। तो संक्रांत मतलब होता है प्रतिबिंबित। सौभाग्यस्तुषारारुण शीतलः, यह पद संधियुक्त पद है, संधि पृथक करें तो सौभाग्य धन तुषार धन अरुण शीतलः इति सौभाग्यास्तुषारारुण शीतलः। सौभाग्य अच्छा भाग्य, तुषार, तुषार कहते हैं ओस या बर्फ को, अरुण, अरुण का तात्पर्य होता है रक्त या लाल, और शीतल का तात्पर्य होता है मृदु या कोमल या ठंडा। निःश्वासांध, निह धन श्वास धन अंध, तो निह धन श्वास यहाँ विसर्ग संधि है और श्वास धन अंध यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि है। तो निःश्वासांध, देखिए संधि एक साथ अलग कर सकते हैं। निःश्वासांध इवादर्श चंद्रमा, इतना पूरा पद है। इस पूरे पद को हम संधि विच्छेद करें तो रूप होगा निह धन श्वास, यहाँ पर विसर्ग संधि, श्वास धन अंध, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि, अंध धन इव, यहाँ पर विसर्ग संधि, इव धन आदर्श, यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि, आदर्श धन चंद्रमा, यहाँ पर पुनः विसर्ग संधि। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं किसी भी शब्द में संधि केवल एक ही होगी ऐसा नहीं है। कोई कोई शब्द ऐसे होते हैं जिनमें एक से अधिक संधियों का प्रयोग होता है। उसी तरह से यह जो शब्द है निःश्वासांध इव आदर्श चंद्रमा, यहाँ एक से अधिक संधियां हैं। तो संधियां चाहे जितनी भी हों, नियम आपको ध्यान रखना है, नियम के आधार पर संधि विच्छेद करना है। तो संधि विच्छेद करने से अर्थ को समझने में सरलता होती है। न, न यह का तात्पर्य होता है नहीं, और यह अव्यय पद है। प्रकाशते, प्र उपसर्ग है, कास धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। रवि संक्रांत सौभाग्य स्तुसारारुण शीतलः निःश्वासांध इव आदर्श। आदर्श का तात्पर्य होता है दर्पण या आईना।
सौभाग्य से सूर्य की लालिमा युक्त किरणों या प्रकाश से प्रतिबिंबित चंद्रमा इस समय, किस समय? हेमंत ऋतु में। ओस या बर्फ की अधिकता के कारण एवं शीतलता वश श्वास से अंधे हुए दर्पण की भांति प्रकाशित नहीं होता है। देखिए, यहाँ पर कवि हमारे लौकिक जीवन से एक उदाहरण लेते हैं। आपने देखा होगा, अनुभव किया है, शीतकाल में आप आईने के सामने खड़े हो जाएं और अगर कहीं उस समय आ ऐसा करते हैं तो आईना जो है इस तरह, देखिए, जो आईना एकदम श्वेत होता है, सफ़ेद होता है, साफ होता है, लेकिन जब हमारे मुंह से जो कोहरा निकलता है वह उस आईने पर या दर्पण पर पड़ता है, तो उसके बाद जब हम उसमें चेहरा अपना देखते हैं तो वो ठीक से दिखाई नहीं देता। दर्पण वही है, साफ है तब प्रतिबिंब ठीक दिखाई देता है, लेकिन जब वो कोहरे से युक्त हो जाए तब वो ठीक से दिखाई नहीं देता है। ऐसे ही कवि चंद्रमा की बात करते हैं। चंद्रमा भी इस समय ओस की अधिकता वातावरण में है, इसलिए चंद्रमा अपनी सुंदरता को ठीक ढंग से प्रकाशित नहीं कर पा रहा है। तो रवि संक्रांत सौभाग्य से सूर्य की लालिमा से युक्त किरणों या प्रकाश से प्रतिबिंबित चंद्रमा इस समय ओस एवं शीतलता वश श्वास से अंधे हुए दर्पण की भांति प्रकाशित, जिस तरह से दर्पण में चेहरा प्रतिबिंबित नहीं होता है, उसी तरह से चंद्रमा भी प्रतिबिंबित नहीं हो रहा है, अर्थात अपने स्वरूप को वह ठीक से अभिव्यक्त नहीं कर पा रहा है। कारण क्या है? कारण है ओस की, वातावरण में ओस की अधिकता, कोहरे की अधिकता। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, ज्योत्स्ना तुषार मलिना पौर्णमास्याम न राजते, सीतेव चातप श्यामा लक्ष्यते न तु शोभते। ज्योत्स्ना, ज्योत्स्ना कहते हैं चांदनी को।
तुषार तुषार मलिना, तुषारेण मलिना इति तुषार मलिना, तृतीय तत्पुरुष समास। अर्थात तुषार, ओस या कोहरा या बर्फ, मलिना मतलब मलिन, पौर्णमास्याम अर्थात पूर्णिमा को, न राजते अर्थात नहीं, पौर्णमास्याम अपने पूरे स्वरूप को, न राज, न यह अव्यय पद है और इसका तात्पर्य होता है नहीं, राजते सुशोभित होती है। सीतेव यह एक संधियुक्त पद है, संधि पृथक करें तो सीता धन इव इति सीतेव, यहाँ पर गुणस्वर संधि का प्रयोग हुआ है। चातप यह संधियुक्त पद है, च धन आतप इति चातप, च का तात्पर्य होता है और, और आतप का तात्पर्य होता है धूप या गर्मी। श्यामा, श्यामा का तात्पर्य सांवला या सांवली। लक्ष्यते, लक्ष्य धातु है, आत्मनेपद का धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है दिखाई देता है या दिखाई देती है। न यह अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है नहीं। तू यह भी अव्यय पद है और यह निश्चय बोधक अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है तो। शोभते शुभ धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है, इसका तात्पर्य होता है शोभित हो रहा है या शोभित हो रही है। ज्योत्स्ना तुषार मलिना पौर्णमास्याम न राजते सीतेव चातप श्यामा लक्ष्यते न तो शोभते। इसका तात्पर्य हुआ कोहरे या ओस से मलिन होने के कारण पूर्णिमा की चांदनी धूप से सांवली दिखाई देती है। और कैसे सांवली दिखाई देती है? तो यहाँ पर देखिए, कवि अपनी बात को सिद्ध करने के लिए उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, कहते हैं सीतेव चातप श्यामा, सीता के साथ तुलना करते हुए कहते हैं सीता जनक दुलारी सीता, जो दशरथ की पुत्रवधू है सीता, राजरानी जो है सीता, उस सीता की तुलना कर रहे हैं किससे कि ये पूर्णिमा जो है, चांदनी जो है किस तरह से सुशोभित नहीं हो रहा है, उसको बताने के लिए कहते हैं जब राम को वनवास हुआ चौदह वर्ष का, तब राम के साथ लक्ष्मण और सीता भी वन गए। जब तक राजमहल में सीता रही तब तक उसके चेहरे का लावण्य, उसके चेहरे की चमक अलग थी, लेकिन अब जब से वे वन वन भटक रहे हैं तब से उन्हें जो तीन ऋतुएं हैं मुख्य, वर्षा, शीत और ग्रीष्म, इन सबको वो एक सामान्य नागरिक की भांति अनुभव कर रहे हैं। इसलिए अच्छा और साथ ही राजसी वैभव से वो दूर हैं तो सामान्य नागरिक का जीवन जी रहे हैं। तो ऐसे में धूप पड़ने के कारण अब चेहरे का जो रूप चेहरे का जो रूप लावण्य है, वह वैसा नहीं रहा। सीता गोरी थी, लेकिन अब धूप के कारण से उसके चेहरे में सांवलापन आ गया है। तो कवि इसी बात को कहते हैं कि सांवली दिखाई देने वाली सीता, धूप से सांवली, कहा गया है, सीतेव चातप श्यामा, अर्थात सीता की तरह इव इव का मतलब होता है, ये तुलनात्मक शब्द है, तुलना करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। च आतप श्यामा, आतप धूप से श्यामा, अर्थात सांवली हुई सीता की तरह लक्ष्यते दिखाई तो देती है, न तो शोभते, किंतु शोभित नहीं होती है। कौन? पूर्णिमा की चांदनी। रात्रिकाल की बात है, पूर्णिमा कहते हैं, पूर्णिमा और अमावस्या ये दो महत्वपूर्ण बातें हैं। अमावस्या उस स्थिति को कहा जाता है जब चंद्रमा बिल्कुल भी दिखाई नहीं देता है, और पूर्णिमा उस तिथि को कहा जाता है जिसमें चंद्रमा पूरी तरह से दिखाई देता है। देखिए, ये चंद्रमा पूर्णिमा की स्थिति है जिसमें चंद्रमा जो है पूरे आकार में होती है और साथ-साथ चांदनी भी स्पष्ट दिखाई देती है। लेकिन अब चूंकि हेमंत ऋतु का समय चल रहा है और इस समय ओस की अधिकता है, इसलिए पूर्णिमा का जो चांद है वह भी जिस तरह से धूप से पीड़ित सीता सांवली दिखाई देती है, उसी तरह से पूर्णिमा की चांदनी भी दिखाई तो देती है, किंतु सुशोभित नहीं हो रही, अर्थात अपने पूरे रूप में वह दिखाई नहीं देती, वो सुंदरता को वह प्राप्त नहीं कर रही है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला श्लोक है, प्रकृत्या शीतल स्पर्शो हिम विद्धश्च सांप्रतम प्रवाति पश्चिमो वायुः काले द्विगुण शीतलः। प्रकृत्या, यह प्रकृति मूल शब्द है, तृतीय विभक्ति एक वचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है प्रकृति या स्वभाव से। शीतल स्पर्श, देखिए इसको संधि युक्त पद है, एक साथ लेंगे। शीतल स्पर्शो हिम विद्धश्च सांप्रतम, ये पूरा संधि युक्त पद है। इन पदों को अलग करेंगे तो रूप होगा शीतल स्पर्श धन हिमविद्ध धन च धन सांप्रतम। तो शीतल स्पर्श धन हिमविद्ध, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ, और हिमविद्ध धन च, यहाँ भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। और सांप्रतम सांप्रतम यह अव्यय पद है। तो शीतल स्पर्शो तो संधि अलग किए तो क्या हो गया ये? ये हो गया शीतल स्पर्श। अब यहाँ पर प्रश्न पूछा जा सकता है, शीतल स्पर्श अस्मिन पदे विशेषण विशेष्य पदम चिनोत। अर्थात यहाँ विशेषण क्या है और विशेष्य क्या है, ये हमें पहचानना है। तो शीतल स्पर्श, तो स्पर्श की बात की जा रही है और उसकी विशेषता बताई गई है शीतल शब्द से, इसलिए अस्मिन पदे शीतल इति पदम विशेषण पदम अस्ति, स्पर्शः इति पदम विशेष्य पदम अस्ति। अर्थात स्पर्श जो है विशेष्य पद है और शीतल विशेषण पद है। हिमविद्धः, विद्ध मतलब बंधा हुआ, किससे या जमा हुआ, हिम बर्फ से, हिमेन विद्धः इति हिमविद्धः, तृतीय तत्पुरुष समास। च और सांप्रतम ये दोनों अव्यय पद हैं। च का तात्पर्य होता है और, सांप्रतम का तात्पर्य होता है अब या इस समय। प्रवाति, प्रवाति का मतलब होता है बहती है। पश्चिमो वायु, ये संधियुक्त पद है, संधि अलग करें तो पश्चिमः धन वायु इति पश्चिमो वायु, यहां पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है पश्चिमी वायु। काले, काल मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति एक वचन का यहाँ प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है काल में या समय में। द्विगुण शीतलः, दुगुनी शीतलता से, यहाँ भी विशेषण विशेष्य संबंध है, द्विगुण शीतलता, शीतलः, तो शीतलः मुख्य शब्द है और द्विगुण जो है उसकी विशेषता बताने वाला शब्द है, इसलिए द्विगुण इति पदम विशेषण पदम अस्ति, शीतलः इति पदम विशेष्य पदम अस्ति। तो दुगुनी शीतलता से। श्लोक का अन्वय देखते हैं। श्लोक है, प्रकृत्या शीतल स्पर्शो हिम विद्धश्च सांप्रतम प्रवाति पश्चिमो वायुः काले द्विगुण शीतलः।
प्रकृत्या शीतल स्पर्शो पश्चिमी वायु सांप्रतम हिम विद्ध च द्विगुण शीतलः प्रवाति। यह श्लोक का अन्वय है। अन्वय किसको कहते हैं? अन्वय अर्थात कोई श्लोक है या कोई पद्य है, उसका गद्य रूप यह कहलाता है अन्वय। तो इस तरह से सभी श्लोकों का अन्वय किया जा सकता है, ये हमें आना चाहिए। आइए इसका अर्थ देखते हैं। प्रकृत्या अर्थात प्रकृति से शीतल स्पर्श हो, शीतल स्पर्श वाली, पश्चिमी वायु पश्चिमी वायु, सांप्रतम इस समय, हिम विद्ध च बर्फ से सनी हुई या बर्फ से ढकी हुई, और बर्फ या ओस, संपूर्ण वायु जो है हिमविद्ध बर्फ से या ओस से सनी हुई, द्विगुण शीतलः प्रवाति और दुगुनी शीतलता से बह रही है। अर्थात पूरा वातावरण जो है ये कैसा है, ओस युक्त है। और ऐसे में पश्चिमी वायु जो चल रही है इसके कारण से देखिए जब वायु चलती है तब कहते हैं शीतलहर चल रही कहते हैं, तो ये वही शीतलहर वाली स्थिति है जिसमें ओस की अधिकता तो है ही और साथ ही साथ वायु जब चलती है तो वायु के कारण से उसका प्रभाव जो है द्विगुणित हो जाता है, अर्थात बहुत अधिक बढ़ जाता है। जैसे ग्रीष्म काल में लू चलती है तो लू चलना क्या है, हवा जब गर्म होता है और उस समय जब वायु चलती है तो वो गर्म हवा जो है एक स्थान से दूसरे स्थान प्रवाहित होती है, यही लू चलना कहलाता है। इसी तरह से शीतलहर की बात करते हैं तो शीतलहर क्या है, शीत की अधिकता हो वातावरण में और ऐसे समय में जब वायु चलती है तो जो वायु चलती है वो शीत को लेकर आगे बढ़ती है और इसके प्रभाव जो है कैसा हो जाता है, वो बहुत अधिक बढ़ जाता है। इसीलिए यहाँ पर द्विगुण शीतलह इस शब्द का प्रयोग किया गया है।